छात्रों नमस्कार, दृष्टि ट्यूटोरियल प्राइवेट लिमिटेड के यूट्यूब चैनल पर आप सबों का स्वागत है। छात्रों आप देख रहे हैं R zero sixty seven reasoning के प्रश्नों का EXPLANATION जो S S C C G L तेरह दिसंबर दो हज़ार बाईस शिफ्ट थ्री में पूछा गया था। छात्रों उससे पहले कि हम लोग प्रश्नों का EXPLANATION देखें, एक ज़रूरी सूचना है आपके लिए। बी पी एस सी द्वारा आयोजित प्राथमिक शिक्षक परीक्षा के लिए दो सौ पचपन टेस्ट, जिसमें अलग अलग हैं, चैप्टर वाइज भी हैं, फुल लेंथ कोर्सेस भी हैं और प्रीवियस ईयर के संकलित प्रश्नों का भी कुछ सेट बनाया गया है। मेरी अपेक्षा है आपसे, आप सभी जानने वाले ऐसे जो प्राथमिक शिक्षक परीक्षा में भाग लेने वाले हैं उनको ये मैसेज ज़रूर कन्वे करेंगे। दृष्टि ट्यूटोरियल प्राइवेट लिमिटेड के ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। फिर स्टोर सेक्शन में जाकर आप जैसे स्टोर सेक्शन में प्रवेश करेंगे यह आपको दिख जाएगा। आप वहां से परचेज कर इस टेस्ट का बहुत सारा फ़ायदा उठा सकते हैं। ये निश्चित तौर पर आप इसे प्रसारित और प्रचारित करेंगे, इसी अपेक्षा के साथ आगे बढ़ते हैं और पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। पहला प्रश्न छात्रों डाइस का है। डाइस का यह प्रश्न बहुत ही आसान है, बिना किसी समय को बर्बाद किए आप इजीली बना सकते थे। गौर से देखिए छात्रों, टारगेट आपका वन के अपोजिट है, वन के अपोजिट। ठीक है, डाइस की तीन आकृतियां दी गई हैं, मतलब तो हम लोगों को दो से होता है। आप गौर से देखें, पहले दो डाइस में ध्यान से देखिए कॉमन कौन सी सरफेस है, तो कॉमन सरफेस वन है, है ना, और वन के ही अपोजिट पूछा है। और आप पहले से जानते हैं कि कॉमन सतह के विपरीत अगर पूछा जाए तो जिस दो डाइस में वह कॉमन सरफेस वन है, कॉमन है आपका वन, आप देखेंगे इन दोनों में जो नहीं दिख रहा हो, कौन सा नहीं दिख रहा है, दो नहीं दिख रहा है, तो निश्चित तौर पर एक के अपोजिट के सरफेस पर दो होगा, है ना। अब तीसरे डाइस को देखने की आवश्यकता हमारी समाप्त हो गई। आइए तो दूसरा प्रश्न देखें। दूसरा प्रश्न आपका पसंदीदा है सिलोजिज्म, जिसमें हमारे सभी छात्र बिल्कुल सही प्रश्न बनाते हैं। ध्यान दीजिए छात्रों, ये सम पी आर के, आप इसे आई पुकारते हैं ना, आई कुछ है, और नो के is T मतलब ई पुकारते हैं, है ना, ई पुकारते हैं। और आपको पता है कि मिडिल टर्म की पोजीशन ये है आपकी, मिडिल टर्म की पोजीशन, तो ये निश्चित तौर पर स्टेटमेंट को ऊपर से नीचे चलाएगा और फाइनली हमारा आई प्लस ई बराबर ओ हो जाएगा।
ये देखते ही आपको पता चला होगा। तरीका तो यह है कि पहले कंक्लूजन देखें। कंक्लूजन, ये दोनों कंक्लूजन को गौर से देखिए छात्रों, दोनों कंक्लूजन ऑल का है और ऑल के कंक्लूजन के बारे एक बेहतर आप जानते होंगे। ऑल की कंक्लूजन तभी सत्य होती है जब ऊपर दिए गए दोनों स्टेटमेंट ऑल के हों, तो ये दोनों तो ऐसे ही खत्म हो जाता है आपका। और आई प्लस ई बराबर ओ कहते हैं तो क्या P और T के बीच रिश्ता तो O में होना चाहिए था। तो देखिए क्या है, some P are not T, ये बिल्कुल सही है। ओनली थ्री कंक्लूजन आपका सही हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर दो में है। आप वेन डायग्राम द्वारा भी इसकी प्रस्तुति कर सकते हैं, है ना, वेन डायग्राम द्वारा भी प्रस्तुत कर सकते हैं इसको। छात्रों यह प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग का है। आप गौर से देखें, अगर Frost F R O S T को उसने लिखा एक सौ छप्पन, सबसे पहले क्या करनी है आपको, इसकी जो वैलिड वैल्यू होती है आप देखें तो एफ की six, R eighteen, S sorry O fifteen, S nineteen और टी ट्वेंटी, सबको ऐड तो पहले करें। क्या हो जाता है, अट्ठारह और छः मिलकर हो गए चौबीस, ये पाँच उनतीस और ये दस उनचालीस, उनचालीस में नौ जोड़िए हो गया अड़तालीस, में दस जोड़िए हो गए अंठावन, अंठावन में बीस जोड़िए हो गया सेवेंटी एट। आप रिश्ता बिल्कुल समझ रहे होंगे, सेवेंटी एट का दोगुना है वन फिफ्टी सिक्स। ये बात ये कैंडल और सेवेंटी एट के साथ भी लागू रहेगी। आपको स्क्रीन दिया गया एस की वैल्यू याद होगी उन्नीस, सी की three, R eighteen, E five, A one, M thirteen, सबको जोड़कर दो से गुना करना है। आइए उन्नीस और तीन मिलकर हो गए बाईस, बाईस आठ तीस और ये दस चालीस, पाँच पैंतालीस, एक छियालीस, तीन छियालीस तीन उनचास और ये दस यानी हो गया वो फिफ्टी नाइन, और दो से गुना करेंगे तो वन वन एटीन, सही है, एक सौ अठारह आपके ऑप्शन नंबर सी में मिल रहा है, है ना। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़िए। छात्रों आजकल जो प्रश्न पूछा जा रहा है इसमें इतनी लंबी जो भाषा लिखी होती है इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, कह क्या रहा है इसको समझ लेते हैं एक बार, समझिए। इसने कहा जैसे तेरह है ना, तो पहले जो हम लोग प्रश्न बनाते थे तो वन थ्री को ऐड कर सकते थे, थ्री वन को मल्टीप्लाई कर सकते थे, या किसी भी प्रकार से तेरह के भीतर जिन अंकों का प्रयोग है उनके साथ भी मैथमेटिकल ऑपरेटर का इस्तेमाल कर सकते थे। उसको इसने मना कर दिया, बोला आप नहीं कर सकते, तेरह को वन थ्री में बाइफर्केट नहीं कर सकते। आपको क्या करना है, तेरह को तेरह ही मानना है, जो भी मैथमेटिकल ऑपरेटर का यूज़ करना है वो थर्टीन के ही साथ करना है, उनके भीतर अंकों के साथ नहीं। फिर आपको इन दोनों के गुणों को देखकर तीसरे में वो गुण सबमिट करना है। देखिए Twelve seven and thirty two, ये थोड़ा सा मुश्किल पड़ा होगा आप लोगों को। ट्वेल्व में से सात घटा लीजिए, कितने हो गए? फाइव। छात्रों फाइव का स्क्वायर करते हैं पच्चीस और इस सात को जोड़ते हैं तो बत्तीस, लेकिन सेम प्रोसेस यहाँ नहीं आ पा रही है। आप जब सत्रह में तेरह घटाएंगे चार, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह प्लस तेरह तो तैंतीस होता नहीं है। तो तो यहाँ आप क्या देखेंगे, फाइव के बाद स्क्वायर करके ट्वेंटी फाइव लाए थे, ट्वेंटी फाइव लाने में इंटू फाइव भी तो हो रहा है, तो ये ट्वेंटी फाइव और प्लस मिडल वाले को सेवन को, अब देखेंगे थर्टी टू ये वाला आ गया। और इस प्रोसेस के अंदर सेकंड वाले को आप चेक करें तो आप देखेंगे फर्स्ट और सेकंड का डिफरेंस निकालिए, सेवनटीन माइनस थर्टीन हो गए कितने, फोर, फाइव से ही मल्टीप्लाई करना है और इस प्रकार आया आपका ट्वेंटी, और मिडल वाले थर्टीन को आप ऐड कर देंगे तो आपका ये लास्ट वाला जो एलिमेंट है वो मिल जाएगा। प्रोसेस तो पकड़ी गई। अब इसी प्रोसेस को थर्ड रो में हम लोग सबमिट करते हैं। फोर्टीन और एट का difference, fourteen minus eight six, multiply किससे, फाइव से, हो गए कितने, थर्टी। ऐड किसको करना है, बीच वाले को, एट को, एट को ऐड कर देते हैं, आपका जवाब थर्टी एट आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में रखा हुआ है। आइए अगले प्रश्न की बारी आती है। ये पांचवा प्रश्न है ब्लड रिलेशन का। इसमें मैथमेटिकल ऑपरेटर का कुछ सिंबल का भी इस्तेमाल किया, कोई दिक्कत नहीं है। आपको सबसे पहले एग्जामिन ये करना है, P plus Q का अर्थ है P Q का पिता है। छात्रों यहाँ पर दे सकता था Q P का पिता है, ध्यान से देखिएगा, P Q का पिता पिता है मतलब फर्स्ट टर्म जो है सेकंड का पिता है। एरो अगर चला रहे हैं तो देखिए P minus Q में P बहन है, नहीं लेफ्ट वाले के रिश्ता को कंफर्म किया है, यहाँ भी लेफ्ट वाले को, सारे जगह तो लेफ्ट वाले को कर दिया ना, तो ये प्रश्न बिल्कुल आसान हो गया। तो आपका टारगेट क्या है, A से ई कै, ई, ई से ए कैसे संबंधित है, ए के बारे में बताना है, ये है कौन ई का। आप चाहें तो कलम का प्रयोग ना भी करें, आप डायरेक्ट देखें ऐसे, प्लस का मतलब कहता है, प्लस का मतलब चलिए पिता, ये इसका पिता, फिर स्ट्रिक का मतलब बहन, पिता की बहन मतलब फुआ, और फिर परसेंटेज का मतलब आप देखेंगे, परसेंटेज का मतलब भाई, फुआ का भाई चाचा, और चाचा का माइनस का मतलब देखिए फिर से माँ, चाचा की माँ नहीं, चाचा की माँ मतलब दादी। ऑप्शन देखिए पिता की माँ। अब आप कहेंगे फुआ की जो, फुआ का जो भाई हुआ चाचा ही क्यों, फुआ का भाई तो पिता भी हो सकता है। आप गौर से देखिए पिता ऑलरेडी यहीं डिफाइन हो गया था कोई और डी है ना, इसलिए वहाँ पर होगा। तो आप डायरेक्ट जवाब इसका दे सकते थे। वैसे आप एरो पर जो रखते थे ऐसे करके, ये प्रोसेस गलत है नहीं, ये भी प्रोसेस सही जवाब हमको दे रहा है, लेकिन है क्या, इसमें कुछ समय लग जा रहा है, उन बातों को फिर से लिखना पड़ रहा है। प्लस के बारे में आप यहाँ पर पिता लिखते हैं, ऐसे ही बनाते हैं ना। अब कोशिश करेंगे मौखिक बनाने का, लेफ्ट राइट टू लेफ्ट गए और इन इस जो सेपरेशन जो कर रहा है जिस चीज़ से, जिस मैथमेटिकल ऑपरेटर या सिंबल से, उसकी मीनिंग को वहाँ से कलेक्ट किए और धीरे धीरे आगे बढ़कर रिश्ता बता दिए। स्ट्रिक का मतलब रख दीजिए बहन, और परसेंटेज का मतलब परसेंटेज का मतलब ढूंढिए, भाई रख दिया आपने, और माइनस का मतलब माइनस का मतलब माँ। आप ऐसे रख करके भी बना सकते थे, है ना। ये पिता तो डिफाइन हो गया डी, पिता की बहन फुआ, फुआ का भाई चाचा, इसको चाचा इसलिए कहते हैं, डी ऑलरेडी पिता कंफर्म हो गया है, और चाचा की माँ या पिता की माँ, है ना, आपका ऑप्शन नंबर डी। आइए अगला प्रश्न, इस प्रश्न में कुछ भी नहीं करना है। नौ और छः को किस समीकरण में इंटरचेंज कर दिया जाए और यह समीकरण संतुष्ट हो जाए, इसमें भी EXPLANATION की जरूरी है, ऐसा आप नहीं कह सकते। निश्चित तौर पर यहाँ एक दुविधा जरूर हमारी होती है, ए बी सी डी चारों ऑप्शन को जांचने की जरूरत हो जा सकती है, नहीं बारी बारी से मैक्सिमम तीन अटेम्प्ट लेना पड़ सकता है। ए बी सी को चेक किए, पता चला आंसर हो ही नहीं रहा है, आंसर तो कंफर्म डी है, तो इसे आप स्वयं सॉल्व करेंगे। अगला प्रश्न आप देखें, दो हज़ार तीन के कैलेंडर के समान का कैलेंडर ढूंढना है। छात्रों याद है इलेवन ईयर, याद है सिक्स ईयर, याद है ट्वेंटी एट ईयर, एक बार उसको रिवाइज कर लेते हैं ऐसे। दो हज़ार चार छात्रों ये लीप ईयर, पाँच नन लीप, छः नन लीप, सात भी नन लीप, एक आठ भी रख लेते हैं हम लोग। और हम लोगों को याद क्या रखना है, दो हज़ार चार प्लस ट्वेंटी एट यानी उनतीसवां वर्ष सेम हो जाता है। लीप वर्ष अट्ठाईस वर्ष के बाद सेम, और लीप के ठीक बाद आने वाला छः वर्षों के बाद, और बाकी ये दोनों इलेवन ईयर के बाद सेम कैलेंडर देता है। अब दो हज़ार तीन इसने पूछा, तो हमको याद क्या करना है, leap year after twenty eight years और लीप के ठीक बाद वाला सिक्स ईयर, बाकी तो इलेवन। क्या दो हज़ार तीन के ठीक पहले लीप है क्या दो हज़ार दो? नहीं, तो इलेवन ईयर जोड़ देंगे, तीन में ग्यारह जोड़ेंगे, आपका जवाब दो हज़ार चौदह हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न सीरीज कंप्लीशन का। छात्रों आप कंटिन्यू देख रहे होंगे, फर्स्ट अगर लेटर को देखा जाए A D F H J L, ये असेंडिंग ऑर्डर में है, तो असेंडिंग ऑर्डर के प्रश्न को बनाने के लिए कहीं से डिजिटल वैल्यू पुट करने की आवश्यकता नहीं होती है। कैसे आप बनाते भी वैसे, डी ई छोड़कर एफ, जी छोड़कर एच, आई छोड़कर जे, के छोड़कर एल, तो एम छोड़कर एन, ये तो मिल गया।
अब एन से तो तीन तीन ऑप्शन है, आगे की जांच करनी होगी। अगर ऐसा नहीं होता, एक ही जगह ऑप्शन होता तो हम वहां से आराम से बाहर निकल सकते थे। अब यहाँ चूंकि डिसेंडिंग ऑर्डर में है, डिसेंडिंग ऑर्डर के लेटर्स को रेगुलरली बोला नहीं जा सकता, जेड वाई एक्स ऐसे नहीं बोल सकते। तो देख लेते हैं, ये तेईस आपको लिखने की जरूरत नहीं, आपको याद है, ये इक्कीस, ये उन्नीस, ये सत्रह और ये पंद्रह। अब कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है। Minus two minus two minus two minus two, fifteen minus two thirteen, और आपका जवाब N N M N M जो ऑप्शन नंबर सी में मौजूद है। आइए अगले प्रश्न की तैयारी करते हैं। अगला प्रश्न फिर से छात्रों ब्लड रिलेशन का है। यहाँ एक कठिनाई आती है, पी को माँ दर्शाना है आर की। ऑप्शंस चार हैं, चारों ऑप्शंस की जांच करनी होगी। नहीं, ऐसा नहीं है, इसमें छांटा जा सकता है, छांटिए। पी माँ है मतलब माँ तब जब पी इस जिस इक्वेशन में महिला होगी तभी माँ कंफर्म होगी। और चूंकि ये लास्ट टर्म पी है और पति पत्नी का रिश्ता नहीं है तो इसका तो लिंग निर्धारित ही नहीं हो पाएगा और ये आंसर हो ही नहीं सकता है। बच गए एक जांच से, जहां चार जांच करने की बात चल रही थी वहां तो एक से बच गए। दूसरा बची, पी को इसने किससे जोड़ा है? मल्टीप्लिकेशन से। और गुना का अर्थ इसने क्या कहा है, यहाँ गौर से देखिए, गुना का मतलब पिता है ना, और यहाँ पर पी पिता है यानी पुरुष है, और पुरुष कभी माँ नहीं हो सकती। अब दो चेक करने होंगे, आप चेक कीजिए इसको। प्लस का मतलब, अब वो लिखेंगे नहीं, डायरेक्ट करने की कोशिश, प्लस का मतलब बहन, ये इसकी बहन हो गई, और माइनस का मतलब ढूंढिए, माइनस का मतलब माँ, इसके बहन की माँ यानी इसके खुद की माँ। आपका जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। वैसे तो आप ए को जांचते है ना, तो दो ऑप्शन तो बच गए, दो ऑप्शन से तो कोई लेना देना हम लोग का था नहीं। और जब दो ऑप्शन छट गया छात्रों, तो ये बताइए कि जब ये नहीं आंसर होता तो ऑटोमेटिकली हमारा आंसर बी हो जाता। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो प्राय सभी सेट में दिया गया, और अब आप इतना प्रैक्टिस कर चुके हैं, ये बखूबी बहुत तेज गति में, बहुत तीव्र गति में आप बनाते होंगे। सबसे पहले आपके मन में जो विचार आया होगा इस टी के बारे कि टी यहाँ से, और टी का मुख ऐसे घूमेगा ना, देखिए तो इधर घूमेगा ना, गौर से देखिए, ये वाला उल्टा घुमा दिया और ये वाला भी उल्टा घुमा दिया, बच गए ये दोनों। एल सेम है, के भी सेम है, एन भी सेम है, बी भी सेम है, आर का गड़बड़ी है। आर का ये, इसको टोपी समझ लीजिए ना, आर की टोपी मिरर इमेज में तो टोपी ऊपर ही रह जाएगी, नीचे होता तब ना, और इसने आर को नीचे गिराया है, ये भी आंसर नहीं होगा। आप निश्चित तौर पर इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए दिए होंगे। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न एनालॉजी का आसान सा शब्दों का खेल है, शब्दों के अर्थ को जानने की ज़रूरत है और आप काफ़ी प्रैक्टिस कर भी रहे होंगे और ऐसे कई शब्दों का समाहार आपके पास होगा। फ्लॉक कहते हैं बर्ड्स के झुंड को, तो स्वार्म कहते हैं बीज के झुंड को, मधुमक्खी के झुंड को। आपका जवाब यहाँ बीज मधुमक्खी हो जाता है। आ जाइए ट्रिपल पेयर ऑफ एनालॉजी, आसान सा प्रश्न है, बहुत आसानी से बनाए होंगे। पहले वाले में दो घटा दिया, नहीं आठ था ही पहले से, दो घटा कर उसको मल्टीप्लाई कर दिया। क्या फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन में दो माइनस करके थर्टीन, तो ये हो गया। आप चेक कर दें, थर्टीन थर्टीन में दो घटाइए ग्यारह, गुना कर दीजिए इसको वन फोर्टी थ्री हो जाएगा। ये बात थी इसमें। थोड़ा अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न फिर से सिलोजिज्म का है। छात्रों किस मेथड से, वो वाला तो हम लोग A plus A E I O के मेथड से बनाए थे, थोड़ा इसको भी एक लॉजिकल वेन डायग्राम की प्रस्तुति देख ले। All toys are Legos, all toys are Lego, ये रहा। No block is Lego, block ये बाहरी बाउंड्री के बारे नहीं कह रहा, ये तो टॉयज का भी नो ही होगा। Some puzzles are block, some puzzle are block, ये पजल्स ब्लॉक में है। अब आप कहेंगे ये पजल की तो संभावना यहाँ भी है, पॉसिबिलिटी में तो यहाँ भी आ सकता है। ये चेक करेंगे, some Lego are puzzle, some Lego are puzzle, यहाँ नहीं दिख रहा है, यहाँ दिखेगा तो क्या कहेंगे, ये तो वैलिड इन्फ्रेंस है छात्रों, ये वैलिड इन्फ्रेंस है। वैलिड इन्फ्रेंस अगर दो आकृतियाँ बनती है तो दोनों में सही होनी चाहिए। कुछ लोग कहते होंगे पजल यहाँ है तो पजल को तो यहाँ भी रखा जा सकता था, क्या दिक्कत थी, ऐसे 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 सम ब्लॉक are puzzle मान लीजिए, तो ये वैलिड इन्फ्रेंस है, पॉसिबिलिटी है नहीं तो। अब आइए नो लेगो is block, ना नो लेगो is block, ये तो है ही। और लेगो और ब्लॉक को आप देखेंगे, लेगो और ब्लॉक को गौर से देखिए, ई स्टेटमेंट के दोनों सब्जेक्ट प्रेडिकेट हैं, तो ये निश्चित तौर पर इसकी कन्वर्सन ई में होगी और ये तो सही हो जाएगा। Some toys are block, some toys are block कभी संभव नहीं है। जब ये बाहरी बाउंड्री से ही रिलेशन नहीं बना रहा तो अंदर कैसे जाएगा, आपका ओनली टू कंक्लूजन सही हो जाता है। नहीं, आप दोनों मेथड को पढ़े हुए हैं, एक ए ई आई ओ वाला भी और लॉजिकल वेन डायग्राम, दोनों को मस्तिष्क में रखेंगे तो और आसानी से सही प्रश्न बनेगा। आ जाइए, बहुत ही आसान प्रश्न है छात्रों, ये दोनों के गुण एक जैसे हैं, उसी गुण को यहाँ रखना है। क्या करेंगे, फाइव और टू से ट्वेंटी थ्री कैसे, फर्स्ट एलिमेंट का स्क्वायर कीजिए, दूसरे को घटा दीजिए, आपको जवाब मिल गया होगा। छः का स्क्वायर में आप दो घटा देंगे, आपको थर्टी फोर मिल गया। ऐसा ही गुण, ऐसा ही गुण यहाँ है ना, थ्री का स्क्वायर नाइन में सेकंड एलिमेंट माइनस किया, थर्ड एलिमेंट प्राप्त किया, आंसर डी दिए होंगे आप लोग।
आइए, ये तो आसान है भाई, ड्रामा स्टेज पर तो परीक्षण कोर्ट में। हम्म क्लासिफिकेशन शुरू हो जाते हैं। एक विजातीय ढूंढना है, ओ क्यू लगातार, एच जे लगातार, एच जे लगातार, पंद्रह दो ओ पी छोड़कर क्यू, एच आई छोड़कर जे, एम एन छोड़ के ओ, जे के छोड़कर एल, सब में एक ही गुण मिला। अब तो थर्ड एलिमेंट तक पहुंचना होगा। क्यू आर छोड़कर एस, जे के छोड़कर एल, एल एम छोड़कर एन, ओ पी को इसने छोड़ा ही नहीं, यानी इन तीनों जैसा ये नहीं हुआ। आंसर दीजिए ऑप्शन नंबर डी। छात्रों सीरीज कंप्लीशन का, नॉन वर्बल सीरीज कंप्लीशन का क्वेश्चन बहुत आसानी से, ब्लैक हाईलाइटेड हिस्से को ज़्यादा देखेंगे, जब भी प्रश्न हो तो ब्लैक हाईलाइटेड वाले हिस्से को ज़्यादा देखेंगे। इसको देखिए, यहाँ ऊपर गया एक स्टेप ऊपर, फिर एक स्टेप इधर एंटी क्लॉक में घूम रहा है, इस बार यहाँ आएगा पक्का, आप कहेंगे ये नहीं है, ये भी नहीं, इसी दोनों की बात होगी। इसका ब्लैक देखिए किस ओर है, ब्लैक किस ओर है, देखिए ब्लैक किस ओर है, आप समझ गए होंगे ब्लैक इसी ओर होगा, और ऑप्शन नंबर बी। ये अपेक्षाकृत आसान प्रश्न था। आ जाइए कूट भाषा में यू को इकहत्तर कहा छात्रों, यू को इकहत्तर, यू की वैल्यू पच्चीस याद होगा, ओ की वैल्यू पंद्रह, यू की वैल्यू इक्कीस, जोड़िए सबको बीस तीस बीस पचास पाँच पचपन पाँच साठ एक इकसठ हो जाता है। और इसने इकसठ को लिखा है इकहत्तर, कारण समझ रहे होंगे आप। अब टू को सिक्सटी चेक कर लेते हैं, इस इस आधार पर टू को जोड़ने से तो फिफ्टी आना चाहिए, तभी ना टेन जोड़ेंगे तो सिक्सटी। पंद्रह पंद्रह तीस और बीस पचास में दस जोड़ा साठ, बात तो पकड़ी गई। सबको जोड़ें और एक्स्ट्रा दस लगा दें। सिट का लिखना है S nineteen I nine T twenty जोड़िए, ये उन्नीस और नौ हो गए अट्ठाईस और बीस जोड़ दिए हो गए अड़तालीस। आपको दस जोड़ने होंगे, आपका जवाब अट्ठावन किसी ना किसी ऑप्शन में तैयार है, ऑप्शन नंबर सी। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, फिर से सीरीज कंप्लीशन। छात्रों ध्यान से देखेंगे थोड़ा, शुरू करते हैं। ए बी छोड़कर सी, डी छोड़कर ई, एफ छोड़कर जी, एच छोड़कर आई। आई तो कंफर्म, ये एक ही ऑप्शन छटा, क्या करेंगे अब तो आगे बढ़ना पड़ेगा। स्क्रॉलिंग वैल्यू याद है ना, बी की वैल्यू दो और टी की वैल्यू ट्वेंटी प्लस एटीन है कि नहीं बताइए। अब बीस में जब आप अठारह जोड़ेंगे तो बीस में अठारह जोड़िए थर्टी एट किसका है, थर्टी एट तो स्क्रॉलिंग है, छब्बीस घटा देंगे बारह मिलेगा, देखिए एल का है कि नहीं, है ना।
अब इसमें भी आप कितना जोड़ेंगे, अठारह, बारह अठारह कितना, तीस। तीस किसकी वैल्यू होती है, छब्बीस घटा कर देख लीजिए, चार डी की, सही तो दिया है। फिर हम लोग भी उसमें अठारह जोड़ेंगे, चार में अठारह जोड़ेंगे बाईस हो जाएगा और भी हो जाएगा। और अब जांच की जरूरत नहीं, क्योंकि आई के बाद भी नहीं, आई के बाद भी नहीं, आई के बाद भी है, कंफर्म हो गया I V O N. Scrolling value याद रखेंगे आप लोग। यहाँ पर थोड़ा सा प्रश्न छिप रहा है, आप देखें बहुत आसान प्रश्न है क्लासिफिकेशन का। ये सब स्क्वायर है, सब स्क्वायर है, आठ का स्क्वायर सिर्फ बासठ नहीं होता है। ऑप्शन नंबर बी जवाब दे देंगे, है ना। आइए इक्कीस सीरीज कॉम्प्लीशन का, और इस सीरीज कॉम्प्लीशन में आप देखेंगे नोट ऑफ इंट्रोगेशन पहले ही आ गया, तो क्यों ना उधर जांच कर लें हम। आप देखें तो इसमें कितना जोड़ा है, फाइव वन फिफ्टीन जोड़ा है, सहमत होंगे आप। यहाँ कितना जोड़ा है, दो ट्वेल्व, ट्वेल्व जोड़ा है, नहीं यहाँ कितना जोड़ा है, नाइन, ओहो पकड़ा गया शायद। देखिए तो ये माइनस थ्री माइनस थ्री, नौ में तीन घटा दीजिए छः, और छः में तीन घटा दीजिए तीन, तो इकतीस तीन चौंतीस, चौंतीस में छः चालीस, बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है। आंसर हमारा थर्टी फोर हो जाएगा। आइए फिर से सीरीज कॉम्प्लीशन का प्रश्न, ये लेकिन आसान कर दिया, देखने से थोड़ा सा भयभीत होते होंगे लेकिन ये आसान है छात्रों। पोजीशन देखिएगा, A B clockwise, A B C D E F, तो इस बार G H G H G H और जी एच दो जगहों पर मिल गया हमको, ए और डी में। इसमें एच जी है, इसमें भी एच जी है। परेशानी यहाँ है, तो इसमें एक वर्टेक्स का अगर आप चुनाव कर लिए होते, इस वर्टेक्स का, ये वर्टेक्स यहाँ दिख रहा होगा आपको, फिर यहाँ दिख रहा होगा, क्लियर आपको दिख रहा होगा। ये वर्टेक्स इधर आ जाना मतलब इधर नब्बे डिग्री का रोटेशन, फिर नब्बे डिग्री का, आप भी नब्बे डिग्री घुमाएंगे तो वो उधर चला जाएगा, जो आपके ऑप्शन नंबर ए में साफ साफ दिख रहा होगा। ये देखिए, एक वर्टेक्स का चुनाव कर लेना था केवल। अगला प्रश्न, छिपी हुई आकृति ढूंढनी है, एम्बेडेड फिगर का मामला है। इसमें इन चारों में से कौन सा दिख रहा है? ये तो दिखने से रहा भाई, ये तो नहीं दिखेगा, वो तीनों लग रहा है थोड़ा थोड़ा। इससे शुरुआत अगर करेंगे इससे, तो आप देखेंगे ये यहाँ दिख जाएगा आपको, ये वाला हिस्सा दिख रहा है, बहुत आसानी से देखे होंगे, बहुत आसानी से देखे होंगे ये वाला हिस्सा, नहीं देखा? Option number B. छात्रों इस प्रश्न के बारे कुछ नहीं कहना है, दोनों एलिमेंट्स को इंटरचेंज कर समीकरण को सेटिस्फाई कराना है, निश्चित तौर पर आप इसको कर पाएंगे। और ये भी वही प्रश्न है छात्रों। इस प्रकार आर जीरो सिक्सटी सेवन की EXPLANATION आप देख रहे थे। पुनः मिलेंगे हम लोग आर जीरो सिक्सटी एट के साथ। तब तक खूब पढ़िए, खूब खुश रहिए। धन्यवाद।